आप एक्सल में डेटा इंट्री करते है या कोई रिपोर्ट बनाते हैं तो यहाँ पर आपका प्रेजेंटरेट्शन जो है बहुत youngarray होता है मतलब आपका जो रिपोर्ट है वो किस तरह से maneuverstheiten दीखे इस पर यह करता है आपका report का quality तो यहाँ पर हमारे पास MS Excel में बहुत से ऐसे option होते है जिससे कि आपका report और ज्यादा attractive बनता है तो उसमें से एक option और है जैसा कि अगर आप जो है किसी particular कोई heading या sub heading को अगर अलग से देखाना चाहते है तो आप उसको italic भी कर सकते है italic के लिए Excel में shortcut है control I जो भी आपने sales से लिख किया है वो control I करने के बाद वो इस तरह से italic होगा तो इसी तरह के shortcut सीखने के लिए Marks Excel India को अभी subscribe करें